श्रिवा को सीदे लिए चलते भुपाल जोहापर सीम शिवरा सिंग जोहान बहुत हरोपन कर रहे हैं और संकल्प को लेकर जिनसभा को संभुदित कर रहे हैं भारती जिनता पारिटी संग्ठन के आदर्णी पदाधी कारिगन मेरे साथ जिन्होंने लगातार कभी ने कभी पेड़ लगाए ऐसे मेरे सभी परियाबरन प्रेमी उन मेंसे जो भुपाल में लगा रहे थे उन मेंसे अधिकान सा आपाए कई लोगों ने का हमें भी बुलाओ तो हमने ये कहा जो बाहर से लगाने आते थे कि आप जहां हो वही पेड़ लगाओ तो जो यहां हैं और जोनोंने कभी न कभी आके यहां पेड़ लगाए हैं अपने जन्म दिन पर साधी की बरसगाट पर माता पिताजी की पुन इस्पृति में या बच्चों के जन्म दिन पर जिनने प्रदेश भर में पीड़ लगाए हैं ऐसे लगबख सरसथ लाख पीड़ लगे हैं जो मेरे पास जानकारी है ऐसे सभी मेरे प्रिये बेहनों भाईयों भांजे और भांजियों एक संकल्ब के दो वर्स पूर्ण हुए हैं 19 फरवरी को अमरकंटक में मैंने इस अभ्यान का पहला प्रक्ष लग पहला पौधा लगाया था अपने प्रधान मंत्री जी कहते हैं भसुदैभ कुटुमकम के भाव को जमीन पर उतार में का एक धर्ती एक परिवार एक भविश्य अब प्रधान मंत्री जी ने भी साफ कहा है धर्ती को अगर बचाना है ग्लोबल वार्मिंग से क्लाइमिट चैंज के खतरे से तो हमको ब्रिक्षा रोपन का महा भीहान चलाना पड़ेगा बाकी उपाई भी करने पड़ेंगे लेकिन एक काम है ब्रिक्ष लगाना अब ब्रिक्षा रोपन का भीहान जब से भाजपा की सरकार बनी मेरे बरिश्ट साथी बैठे हम लगवग हर्याली महसम मना के करते ही थे लेकिन वो अभिहान होता था एक दिन लगाओ बहुत से पेड़ लग जाते थे पर सवाल या आता था सर्वाइवल का भी एकटे बहुत से लग गए तो कितने बच पाए कितने नहीं बच पाए कई बार अभिहान के तोर पर अगर लगाते हैं तो फिर देख रेक का भाव भी हो जाता कहीं भी लग जाता दोनों बाते मेरे दिल दिमाग में आई एक अभिहान चले उनको बंद नहीं करेंगे अभिहान के तोर पर तो लगे ही लेकिन अगर जिन्दगी के किसी खुसी के मौके पर या कोई यादगार का पल ऐसा हो उस पर हम संकल्प ले लें को उस दिन हम पेड़ लगाएंगे तो स्वाब हाविक रूफ से धीरे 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 कई पेड़ लगते चले जाएंगे फिर एक बात दिल में आई कि भासन से थोड़ी होगा सिवराज हम भासन दे पेड़ लगाओ पेड़ लगाओ और खुद ना लगाएं तो मन में आए कि भासन सनी आचरण से सिखाना चाहिए मुझे आपको पेड़ लगाने का कहने का अधिकार तर्ब तो मन में आए कि भासन सनी आचरण से सिखाना चाहिए मुझे आपको पेड़ लगाने का कहने का अधिकार तभी है जब मैं पेड़ लगाओं मैं लगाओं नहीं और केवल मैं उद्वो धन करूँ उससे हम प्रेर ना पैदा नहीं कर पाते हैं कई बार हम समय नहीं है व्यस्टता है लेकिन देखो भोजन करने के लिए तो अपन समय निकालते हैं नहाने के लिए भी समय निकालते ही हैं सोने के लिए भी समय निकालते ही हैं अगर हम भोजन ना करें तो हम जिंदा नहीं रह सकते हैं लेकिन सोचो अगर हमें आक्सिजन ना मिले तो क्या हम जिंदा रह सकते हैं अरे रह सकते हैं क्या आक्सिजन चाहिए और सब जानते हैं आक्सिजन कौन देते हैं जोर से बताएं पेड़ देते हैं तो जैसे हम भोजन करके अपने सरीर की आवसक्ता की पूरती करते हैं बैसे पेड़ लगा के हम आक्सिजन की आवसक्ता की पूरती भी करें ये सोच है लेकिन बिवहर एक रूफ से मुझे लगा कि हर एक की जिन्दगी की वेस्चता में वो रोज पेड़ नहीं लगा सकता तो मुझे लगा मैं रोज लगाऊं और मैं भगवान प्रणाम करता हूँ इस बात करिये कि एक भी धिन दो साल में ऐसा नीरा जब पेड़ नहीं लगाया हो मैं एक भी निग बीच में मुझे कोविड हो गया अब कोविड में भी पेड़ लगाना कैसे जारी रखे अब कोविड में तो कमरे में बंद कर देते हैं हमने उसमें भी रस्ता निकाला लगाए मैंने CM हाउस में लेकिन गड़ा खोद के पेड रख दो और वाकी सब चले जाओ मैं अकेला हूंगा चुपचाप अगल बगल में कोई नहीं रहेगा मास्क लगा रहेगा पेड लगाऊंगा और चला जाऊंगा तो फिर वो क्या कियते हैं इस्पर मिस्परी करवाके वो करते थे वो करवा देना सेनिटाइज करवा देना लेकिन पेड लगाना मत चुटवाव उस से भगवान के किर्पा है कि कोविड में भी मेरा संकल को टूटानी पेड़ लगते चलेगा और आज पेड़ लगाना अब जनांदोलन बन गया अज़ यह बहुत आसान है देखे जनम दिन पे साल स्रीपल बुके इस मिर्थी चिन्दे क्या जरूरत है जिए पेड लगाने से बढ़िया कोई जनम दिन हो सकता है कि हम मुझे बताओ दिल से बताने जरा अरे हो सकता है क्या पेड लगाना मतलब धर्ती माता का स्रिंगार मतलब हमारे जीने के लिए आक्सीजन मतलब पक्षियों को बैठने का इस्थान उसमें फल लगेंगे तो वो च्छाएं देगा पक्षी अपना घर बनाएंगे उसमें जो फल लगेंगे वो खाएंगे एक व्यस्क पेड़ को देखना आप पीपल के नीम के बट के कितनी कितनी जिन्दगियां पलती हैं उसमे आप कभी ध्यान से देखना साम के समय पेड़ के उपर कितने पक्षी रात गुजारते हैं कितनों के घोसले बनते हैं और किवल पक्षी नहीं होते हैं एक बार मैंने बट के ब्रक्ष पे देखा हजारों जीव कीट पतंगे चीटा चीटी अलग अलग प्रेक हैं कोई उपर जा रहा है कोई नीचे आ रहा है पेड़ लगाना कितनों को जीवन देना है बेहनों और भाईयों कितनों को जीवन देना है फल मिले, फूल मिले, सासे मिले, चिंदिगी मिले, च्छाओं मिले, आस्रे मिले, इससे बहतर और कौन सा काम हो सकता है इसलिए एक अभियान जन्म दिन पर पेड़ लगाओ, साधी की बर्सगाट, मेरिज अन्वर सरी पेड़ लगाने से बढ़िया कैसे मना सकते हैं आप और बताओ पत्नी के प्रेम संबंध भी प्रिगाड हो और लोगों के काम भी आएं बच्चों का जन्म दिन मनाओ, पेड़ लगाओ, इतने छोटे छोटे बच्चे पेड़ लगाने आते हैं रोज कई बार मैं पेड़ लगाओंगा, पानी डालते हैं, पेड़ पकरते हैं, बच्पन से संसकार दे दिया आपने एक अच्छा काम करने का संसकार और माता-पिता की पुर्न इस्वृती में पेड लगाओ, वर्सों तक रहेगा मा की इस्वृती, पिता जी की इस्वृती मुझे कहती हुआ है, हमने एक अंकुर अभियान बनाया, अंकुर अभियान चलाया उसमें यही का कि भाई जनम दिन पे पेड़ लगाओ साधी की बरसगांट पे पेड़ लगाओ और पेड़ अपलोड करो कई बार पन लगा के भूल जाते हैं अब पेड़ अपलोड करोगे सोसल मीडिया पे लगाते समय करो तीस दिन के बाद करो पच्छतर दिन के बाद करो तो ऐसे 37,10,192 पेड़ लगाए गए जिनको लगाके अपलोड किया गया पंद्रह लाख नवासी हजार तीन सो चालीस लोगों यह अपलोड वाले हैं कई लोग अपलोड नहीं करते हैं आज यहां भी जो आपने पेड़ लगाए आपको क्यू आर कोड दिया गया है यह मेरा क्यू आर कोड है इससे आप पता कर सकेंगे कि आपके पेड़ की स्थिति क्या है तो यह लगाना नहीं बचाना भी है मुझे खुसी है कि मद्वदेश की धर्ती पर यह अभ्यान अब विराट जन अंदोलन बनता जा रहा है अद्ड़क जी आज विकास स्यात्राएं भी पेड़ लगा की शुरू हो रही है मद्वदेश में अलग अलग अब सरों पर पेड़ लगते हैं यह धर्ती को बचाने का भीयान प्रधान मंत्री स्रीमा नरेंदर मोदी जी के संकल्प को पूरा करने का भीयान नेट जीरो का टार्गेट प्राप्त करना है दोहजार सब्सक्र तक उसमें पेड़ों की बड़ी भूम क्या रहेगी प्रधान मंत्री जी ने जो परियावरन बचाने का भीयान हथ में लिया है बदप्रेस अग्रणी भूम क्या निवारा है अब हम तो पानी पे भी सोलर पैनल बचा रहे हूं का रिस्वर में तीन भई को सांची पहली सोलर सिटी होगा हिंदुस्तान की परियावरन मंत्री बैटे हैं हमारे तो एक नहीं को काम चल रहे हैं आज मैं इस अबसर पर आज मैंने पेड़ यहां भी लगाएं बारहरा जों में पेड़ लगाएं मैंने क्योंको बीच में बाहर जाना पड़ा तो बहां भी पेड़ लगाना है लोगों को बड़ा सुख़द आश्य होता है जब कोई पेड़ रगाता है एक और हमने बायूदूद एप्लिकेशन भी बनाया जिसमें प्रदेश के अंकुर अभियान से जुड़ाओ रखने वाले देश बिदेश के लोग भी रेजिस्टेशन कराके पौधार ओपन के समय सेल्फी लेकर अपना फोटू अपलोड कर सकते हैं अजया देखो अपने अग जितने बाहर से लोग आए भौपाल में प्रमादनी राष्टपती जी सहित धार्मिक हमारे गुरूओं सहित अलग अलग लोगों ने यह पेड़ लगा है अभी दुनिया भर के लोग आए इंदोर प्रमादनी बाहरती सम्मेलन में ग्लोबल इंवेस्टर समिट में वह ग्लोबल गार्डन बन गया इंदोर में यह सब ने पेड़ लगा है G20 ओर T20 ओर पेड़ लगाते हैं सबसे पहले आके तो मदवडेस अकेला पेड़ लगाता मदवडेस आने वालों से भी पेड़ लगवाता है और पेड़ लगाना सिखाता भी है हमारे आश्पती जी औक एंदरि मंतरिगंद यहाँ तक कि कुनों में प्रधान मंत्री जी ने पेड़ा लगाए जब एक हम गाली प्रधान मंत्री जी ने भी प्रिक्चरों पड़गा अलग-अलग सामाजिक कारिकर्ता अध्यात्मिक संथ सांस्कृतिक कारिकर्ता व्यवसाई एकेडिमिक राजनेक परियावरन प्रेमी बिसेशकर मेरे बेटा बेटी यह जो हैं खड़े हैं परियावरन को बचाने के अभियान में अश्रकार मित्रों ने पेड़ लगा है उनको भी हिर्दय से धन्यवाद देता हूं मैं समझता हूं कि आपका भी जर्म दिन अपेड़ लगा के ही प्रारंब होता है उन्होंने भी प्रेस ने मीडिया ने इस अभियान को ब्यापक स्वरूप प्रदान किया थे आज दिविन्न हमारे गणमाने साथी मंझ पर बैठे हुए मेरे सभी सहयोगी अद्दगी और मंत्री गणों सहित सभी सामाजे कारी करता लगबख 730 पौधे आज यह रोपने का कामवार स्री राम बन ये बना है ये राम बन मद्ध प्रदेश का सबसे बड़ा मानव निर्मित सहरी बन होगा इसको बन बना रहे हैं जंगल घने पेड़ लग रहे हैं बीच बीच में जब ज़्यादा पेड़ लगाने होंगे तब यहीं आएंगे भोपाल एरपोर्ट के ठीक बाहर दुनिया आएगी तो देखेगी भोपाल का पर्यावरण प्रेम मद्ध प्रदेश का पर्यावरण प्रेम अब राम आस्ता मिसन का भिननन करता हूं उन्होंने इसकी देख भाल के जिम्मा में भी सहोग करने का फैस्टा किया है तो उनका भी ताली बजा के स्वागत पर है यहां एक लाख चालीस अजार प्रेड लगेंगे धीरे धीरें से जंगल बनते जाएं धर्ती हरी भरी होती जाएं केवल इंसान काई के लिए पसूब पक्षी कीड पतंगे जीव जन्तू भी मुस्कुराएं अपन तो चीता ला रहे हैं थोड़े बहुत नहीं अब ठोक में आ रहे हैं कल बारा और आ गए तो सब के लिए ये धर्ती सब के कल्यान का कारण बने और आने वाली पीडियों के रहने के लाएक ये धर्ती हम बना पाएं इस अभियान में सहीोग देने के लिए मैं आप सब का हिर्दे से आभारी हूँ हिर्दे से आभारी हूँ सब्सक्राइब आपने जनान दोलन का इसको सुरूब दिया मेरे भांजे भांजे तो जनूनिया लगए रहते हैं कहीं न कहीं उनका भी आभार और इसी संकल्प के साथ कि मैं तो रोज लगाऊं लेकिन आप न भूले जनम दिन साधी की बरसकाथ अकर साधी हो गई हो तो इस प्रती में पेड़ लगाएं एक बार मैं फिर अपने सभी साथियों का आभारी हूं जो आज पेड़ लगाने मेरे या मंज़ पर बैठे हैं वो भी एक संदेश है मद्देश को हरा भरा रखने का और आप सब जो नीचे बैठे हैं और अभी भी कई मित्र भी पेड़ों को विवस्थित करने के काम में लगे हैं उन सब का मैं हिर्दे से आभार परिकट करता हूं मीडिया के मित्रों को भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि आपके माद्धम से हमने इस अभीयान को जन जन तक पहुँचाने में सफलता प्राप्त की और आप भी सक्रिय सहयोगी रहे हैं आईए धर्ती को हरा भरा बनाते चले जाएं अपनी सांसों की इंतजाम के साथ साथ आने वाली पीडियों की सांसों का भी इंतजाम करते जाएं बहुत-बहुत धन्यवाद प्रणाम नमस्कार धन्यवाद मुक्यमंत्री महुदए सामने मंच के ठीक सामने तिरंगा लेर हा रहा है यह मारी शान है आन है वान है इसमें भी हरा रंग है जो प्रकृति का रंग है और एक बड़ी बात कि अप पेर लगाना रास्ट धर्म की तरह अपेक्षित हो गया है और उसे लोग मानन करने भी लगे हैं अब आज के इस कारिक्रम के अंतिम पड़ाव पर आभार व्यक्त करने के लिए मैं नगर पालिग निगम भूपाल की महापावर शरीमती मालती राइजी से आग्रह करूंगा आज मानिय मुखी मंत्री जी के दो वर्ष ब्रक्षर ओपन करते हुए पूर्ण होने पर भूपाल नगर निगम के द्वारा आयोजित प्रक्षर ओपन कारिक्रम में उपस्थे हमारे प्रदेश के यससफ्वी मुखी मंत्री आदर नियसिवरा सिंग चोहान जी का में तो यसे धनिवाद करती हूं. करती हूं नगर निगम के समस्त अधिकारियों का मानियक अलेक्टर मोहदाएगा उनकी टीम का मैं हिर्दय से धन्यवाद करती हूं इलेक्ट्रोनिक मीडिया प्रिंट मीडिया पुलिस प्रसासन का भी मैं हिर्दय से धन्यवाद करती हूं और जितने भी लोग इस दो वर्ष म सहियोगी रहे हैं, मैं उनका भी हिर्दय से धन्यवाद करती हूँ. निवेदन है, क्रप्या बीच रास्ते में खड़े ना रहे हमारे सम्माननी अतिति, यहां से जब प्रस्थान करेंगे, तो वे निर्वाद रूप से अपने, और आप सभी के लिए यहां स्वलपाहार की विवस्ता है, जब आप यहां से प्रस्थान करें, तो जहां चित्र प्रश्णी समाप्त होती है, उसके बाद में सभी के लिए स्वलपाहार की विवस्ता की गई है,